दोस्तो 2 अक्टोबर को गांधी जैंती मनाई जाती है अहिंसा अंदोलन के दम पर देश को आजादी दिलाने वाले बापू आज भी लोगों के दलों में जिन्दा है आज हम आपको 2 अक्टोबर को गांधी जैंती क्यों मनाई जाती है ये बताएंगे देश के आजादी के लिए गांधी जी कई बार जेल भी गए थे गांधी जी का जन्म 2 ओक्टोबर 1869 को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था 2 ओक्टोबर को क्यों मनाई जाती है गांधी जयन्ती 2 ओक्टोबर के दिन गांधी जी का जन्म हुआ था इस दिन को विश्व अहिंसा देवस के रूप में भी मनाया जाता है गांधी जी को विश्व भर में उनके अहिंसा आत्मक आंदोलन के लिए जाना जाता है कैसे मनाई जाती है गांधी जयंती गांधी जयन्ती के दिन लोग राजगाट नई दिल्ली में गांधी प्रतेमा के सामने श्रधानजली आरपत करते हैं महात्मा गांधी की समाधी पर राश्रपती और भारत के प्रधानमंत्री के उपस्तिती में प्रात्ना आयुजित की जाती है महात्मा गांदी जी से जुड़ी पांच रोचक बाते नमबर वन महात्मा गांदी ने लंडेन में पढ़ाई कर बैरेस्टर की डिग्री प्राप की थी लेकिन बंबई उच्छ न्यायालाई में हुई पहली बहस में वे असफर रहे थे नमबर टू दुनिया की सबसे बड़ी मॉबाइल कंपनियों में से एक आपल कंपनी के संस्थापक स्टीव जॉब्स गांदी जी को सम्मान देने के लिए गोल चश्मा पहनते थे नमबर थृ बारत में छोटी सडकों को छोड़ कर महादमा गांदी के नाम पर पचास से ज्यादा सडके हैं साथ ही गांदी जी के नाम पर विदेशों में करीब साट सडके हैं नमबर चार, महात्मा गांदी को पांच बार नोबल पुरिशकार के लिए नामित किया गया था लेकिन उन्हें एक भी बार नोबल पुरिशकार नहीं मिला नमबर पांच, बापु रोज 18 किलोमीटर पैदल चलते थे